Hello everyone, a very lovely good morning to all of you, I hope everyone is fine, इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ total 20 queries share करूँगा, पिछले 3-4 दिनों से मैं काफी busy चलू दा था, queries को regularly post नहीं कर पाया, मेरे पास अभी total 20 queries pending है, तो ये सभी queries मैं आपके साथ share करूँगा, लेकिन उससे पहले आप सभी के साथ एक important message मुझे share करना ह मेरे पास बहुत से teachers के messages आते हैं कि sir आप जो daily basis पर queries post करते हो, दिन की 5-6 queries post करते हो, तो हमारे लिए इतना feasible नहीं है, उन सभी queries को check करना, तो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर, मैं आप सभी को आपकी class के according और आपके subjects के according, क्या class आप teach करते हो, क्या subject आप पढ़ाते हो, उस के according आप सभी को मैं divide कर रहा हूँ, तो आप वीडियो के नीचे comment कीजिए कि आप क्या class teach करते हो, और क्या subject पढ़ाते हो, कौन सी class का क्या subject आप teach करते हो, वीडियो के नीचे comment कीजिए, उसी के हिसाब से मैं आप सभी की list बना दूँआ, और उसी के according आपको queries regularly मिलती रहेगी आप में से जो भी teachers वीडियो को regular चेक करते हो, वो वीडियो के नीचे comment डाल दिया करो, तो जो भी teachers जादा connective रहेगा, जो queries, जो subjects वो deal नहीं कर सकता, वो queries वो share करेगा, तो basically उस teacher को मैं direct number share कर दूँँ, वीडियो को post करने से पहले, query को post करने से पहले ही मैं उन्हें students की details share कर दिया करूँ है ताकि उन्हें ठोगा सा benefit रहे, उन्हें direct classes भी मिल जाए, query number one, class 7th के लिए, English के teacher की requirement रहेगी, query post की गई है, ये कनिशका की तरफ से, इन्हें 12 session चाहिए इना month, एक month में 12 classes दिने चाहिए, और यहाँ पर fees mention किया है, budget इन्होंने बता है, कि 3000 के around इनका budget रहेग class mode ये offline रहेगी, class की जो location रहेगी वो near विदान सभा, New Delhi, तो विदान सभा के near 3000 निन का budget है, month में 12 classes होगी, 7th class के लिए, अगर interested है तो आप मुझसे contact number ले सकते हो, second query, class 7th के लिए mathematics के teacher की requirement है, और ये query post की गई है, शिव प्रकाश की तरफ से, इनकी जो location है, वो है जोनपूर उत्तरपंदेश, offline classes के लिए इन्हें teacher चाहिए, Monday to Friday, 5 classes in a week, यानि इनको month में 20 classes चाहिए, और इनका जो budget रहेगा, वो 6000 के approach रहेगा, class mode offline रहेगा, query number 3, class 12th के लिए, accounts के teacher की requirement रहेगी, ये query post की गई है, शिवम चोदरी की तरफ से, इनकी जो location है, वो है, शिव मंदिर गली, वेस्ट बाबरपूर, न्यूदेली, इन्हें month में 20 sessions चाहिए, Monday to Friday, और इनका जो budget रहेगा, फीस का वो रहेगा, 10,000 के approach, और ये class mode offline रहेगा, तो अगर आप interested है, तो आप message करके इनका contact number ले सकते हो, query number 4, class 12th के लिए, mathematics के teacher की requirement रहेगी, class mode यहाँ पर offline mention किया गया है, ध्याने की offline mode है, और location है, वसंत कुझ, डेली, तो अगर आप वसंत कुझ से बिलोंग करते हो, class 12th का math teach करने में interested हो, तो आप मुझे message कीजे, इनका contact number में आपको share कर दूँगा, इसके बाद query number 5th, यहाँ पर class 10th के लिए, दो subject teacher की requirement है, mathematics and science, class mode यहाँ पर offline mention किया गया, और इनकी location है, योजना विहार, डेली, तो class 10th के लिए, योजना विहार में अगर आप math और science teach करने में interested हो, चाहिए आप एक कर सकते हो, या फिर आप दोनों subject में रस कर सकते हो, तो आप मुझे message कीजिए, मैं इनका contact number आपको share कर दूँगा, class mode यह offline रहेगा, इसके बाद query number 6, यहाँ पर भी class 10th के लिए, mathematics के teacher की requirement है, class mode यहाँ पर offline mention किया गया है, और यह query post की गई है, यह location रहेगी, मयूर विहार, phase 1, Delhi, तो अगर आप मयूर विहार से belong करते हो, class 10th के लिए mathematics teach करने में interested हो, तो आप मुझे message कीजिए, इनका contact number मैं आपको share कर दूँगा, इसके बाद जो next query post की गई है, यहाँ पर online classes की requirement है, query number 7, online classes के लिए teacher की requirement रहेगी, class 12th के लिए accounts के teacher की यहाँ पर need है, यह query post की गई है, शेला मैम की तरफ से, और इनकी location है, तमिल लाडू, बट class mode यहाँ पर online रहेगा, तो अगर आप 12th class के लिए account का subject stage करने में interested हो, तो आप मुझे message कीजिए, इनका contact number आपको मिल जाएगा, query number 8, class 12th के लिए physical education subject teacher की need है, class mode यहाँ पर online mention किया गया है, और यह query post की गई है, कनिका की तरफ से, इनकी location है, सूरत, गुजराद, तो class 12th के लिए physical education का subject teach करने में interested हो, class mode online रहेगा, तो आप मुझे message कीजिए, और type कीजिएगा, कनिका, class 12th physical education, online classes, सूरत, मैं इनका contact number आपको share कर दूँगा, query number 9, यहाँ पर class 12th के लिए, computer science के teacher की requirement होगी, और यह query post की गई है, the name of the student is 7, class mode यहाँ पर offline mention किया गया है, offline, और इनकी location है, वसंत कुछ, तो अगर आप class 12th के लिए, computer science का subject teach करने में इंट्रस्टेड हो, तो आप type कीजिए, computer science 12th, सावन, offline, वसंत कुछ, मैं इनका contact number आपको share कर दूँगा, query number 10th, यहाँ पर class 11th के लिए, physics के teacher की requirement रहेगी, query post की गई है, वर्णिया की तरफ से, class mode यहाँ पर offline mention किया गया है, offline, और इनकी location है, बैंगलोर से, तो अगर आप class 11th के लिए, physics का subject teach कर सकते हो, बैंगलोर से बिलोंग करते हो, तो आप message कीजिए और type कीजिए, class 11th physics वर्णिया बैंगलोर, मैं इनका contact number आपको share कर दूँगा, query number 11th, जी query post की गई है, विनोद यादव की तरफ से, इनने spoken English के teacher की requirement है, इनकी location है, मलाड, West, मुंबई, मारास्टरा, और class mode यहाँ पर teaching mode online रहेगा, तो अगर आप interested है, spoken English के लिए online teach करने में, तो आप type कीजिए, विनोद यादव, spoken English, मलाड, West, मुंबई, मारास्टरा, मैं इनका contact number आपको share कर दूँगा, query number 12, अभिनाव की तरफ से post की गई है, इनकी location है, sector 18, पानीपत, इनने class 7th के लिए, mathematics और science के teacher की requirement है, और class mode यहाँ पर online mention किया है, class 7th के लिए mathematics और science online mode, और इन्होंने mention किया कि class 6th के लिए इनने ICSC syllabus cover करना है, during the summer break, तो अगर आप class 7th के लिए math science teach करने में interested हो, तो type कीजिए, अभिनाव, पानीपत, sector 18, class 7th, math science online, मैं इनका contact number आपको share कर दूँगा, query number 13, यहाँ पर class 2nd के लिए, all subjects के teacher की requirement रहेगी, query post की गईया, अमरीक सिंग की तरफ से, इनकी location है, जनकपुर डेली, तो अगर आप class 2nd के लिए all subjects teach करने में interested है, जनकपुर से बिलोग करते हो, तो type कीजिए, अमरीक सिंग class 2nd all subjects, जनकपुर डेली, इनका contact number में आपको शेयर कर दूँगा, query number 14, यह class 12th के लिए, जूलोजी के subjects teacher की requirement है, जूलोजी का teacher चाहिए ने, और यह query post की गईया, अक्षता की तरफ से, इनकी location है, बैंगलोर, और teaching mode यहाँ पर online रहेगा, online, अगर आप यह class teach करने में interested है, तो type कीजिए, अक्षता जूलोजी, class 12th, बैंगलोर, online, मैं इनका contact number आपको शेयर कर दूँगा, query number 15, computer science के लिए, teacher की requirement है, computer science के लिए, और यह class होगी, class 11th, जो query post की गई है, यह gokol की तरफ से post की गई है, gokol मुकंदन, और class mode यहाँ पर online रहेगा, इनकी जो location होगी, वो होगी, तरिशूर केरला, तो अगर आप computer science teach करने में interested हो, class 11th के लिए, तो आप type कीजिए, computer science class 11th, gokol मुकंदन, तरिशूर केरला, मैं इनका contact number आपको शेयर कर दूँगा, query number 16, class 12th के लिए, biology के subjects teacher की requirement है, जो query post की गई है, वो सवराज पुहान की तरफ से post की है, इन्हें home tuition के लिए teacher की requirement है, biology class 12th के लिए, और इनकी location है, बुद्धा नगर, भूवनेश्वर, उईसा, तो अगर आप class 12th के लिए, biology teach करने में interested हो, तो आप message कीजिए, और टाइक दीजिए, biology class 12th, सवराज पुहान, home tuition, भूवनेश्वर, उईसा, बुद्धा नगर, मैं इनका contact number आपको share कर दूँगा, query number 17, 12th class के लिए, computer science के teacher की requirement रहेगी, sonu की तरफ से ये query post की गई है, और इनका teaching mode होगा online, अगर आप interested है, इन्हें 12th class के लिए, 3 subjects के teacher की need है, accounts, business, और economics, इनकी location है, बारादेव, गोडो विला, वारा नसी, UP, और इन्हें offline classes के लिए teacher चाहिए, offline, accounts, business, studies और economics, तीनों subjects रहेंगे, गोडो विला, वारा नसी से, तो अगर आप interested है, teach करने में, तो मैं आपको contact number शेयर कर दूँगा, query number 19, यहाँ पर, class 12th के लिए, economics के teacher की requirement रहेगी, साजला की तरफ से, यह query post की गई है, और इन्हें offline classes के लिए teacher की requirement है, इनकी location है, साहिबाबाद, जो की गाजियाबाद, UP में है, तो अगर आप economics teach कर सकते हो, class 12th के लिए, शाइबाबाद से belong करते हो, offline classes ले सकते हो, तो आप मुझे message कीजिए, मैं इनका contact number आपको share कर दूँगा, and the last query, query number 20, यहाँ पर, UKG class के लिए teacher की requirement होगी, हर्ष वर्दन की तरफ से, यह query post की गई है, teaching mode यहाँ पर offline रहेगा, और यह query post यह है, इनका जो location है, वह है, armpit, Hyderabad, armpit, Hyderabad, UKG class के लिए, offline teacher की requirement है, आज की total 20 queries में से, अगर आपको एक भी subjects, या class अपने according नहीं मिली है, तो वीडियो के नीचे comment कीजिए, अपना subject mention कीजिए, कि आप क्या subject teach करते हो, कौन सी class को पढ़ाते हो, और आपकी location क्या है, ओके, wish you all the best, thank you.